तो अगर आप भी डेली दाल सिंपल खा खा के बोर हो चुके हो तो एक बार ये दाल ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि मटर और चने बहुत ही आ रहे हैं, अच्छे हरे हरे फ्रेश आ रहे हैं इस टाइम। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर मैं सरसों का तेल ले ली थी। तेल जब गर्म हो जाएगा तो इसमें डाल देंगे जीरा। जीरा डालने के बाद थोड़ा सा तड़कने देंगे। उसको डालने के बाद कड़ी पत्ता डाल देंगे। फिर इसमें डाल देते हैं लहसुन जिसको ऐसा कूट लिए थे और मिर्च और अदरक भी डाल देंगे। इसको भूनेंगे थोड़ी देर के लिए। तो इसको भून लेते हैं। गैस को इधर मीडियम फ्लेम ही करेंगे। और इधर हम डाल देंगे प्याज और इसको भी भून लेते हैं अच्छे से। प्याज को हल्का गोल्डन कलर का आने तक भूनेंगे। उसके बाद इधर हम डाल देंगे मटर और तो आप मटर देख रहे हो, मटर को क्या कच्चा ही मटर है और चना भी कच्चा ही है, बस इसको थोड़ा सा कूट लेना है दरदरा सा, हल्का सा, बहुत ही ज़्यादा मतलब बारीक नहीं करना है। इसको डालने के बाद अच्छे से भून लेंगे और इसमें हम डाल देंगे मसाले तो थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें गरम मसाला और डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल के, सॉरी धनिया पाउडर डाल के इसको मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे टमाटर। तो इधर दो टमाटर लिए थे जो छोटे साइज़ के ही थे, उसको बारीक कट करके और इसको भी डाल देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इधर हम ढक देंगे जिससे टमाटर और जो हम मटर और चने डाले हुए वो भी बारीक हो जाए मतलब सॉफ्ट हो जाए। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से पक गए हैं। अब इसको फिर से मिक्स कर लेते हैं एक बार। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको मिक्स करने के बाद उबाल आने देंगे अच्छा सा। तो इसमें पानी अभी और डालेंगे। तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हो पानी डाल के और अच्छे से सब्ज़ी भी बन जाएगी। बट इधर मैं दाल बना रही हूँ और ये दाल जो अपन बनाते हैं डेली उड़द की दाल, तुअर दाल जिसको बोलते हैं, वही दाल है। तो दाल भी ऐसे डाल देंगे और इसको अच्छे से हम उबाल आने देंगे। तो इसको आप चावल के साथ, रोटी के साथ खाओगे बहुत ही टेस्टी लगेगी। इधर मैं थोड़ा पतली ही दाल बना रही हूँ, ज़्यादा गाढ़ी नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये दाल थोड़ा पतली ही अच्छी लगती है। तो आप देख रहे हो उबाल आ गया है अच्छे से। इसमें डाल देंगे हरा धनिया लास्ट में और गैस को इधर बंद कर देते हैं, इसको मिक्स कर लेंगे।
तो आप देख रहे हो, देखने में बहुत ही टेस्टी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी थी फ्रेंड। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay friends, bye, take care.